हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ताज़ी नारियल से बहुत ही ज़्यादा क्रीमी आइसक्रीम। ये खाने में बहुत ज़्यादा मलाईदार लगती है, एकदम क्रीमी क्रीमी, बिना किसी मलाई का, बिना किसी क्रीम का यूज़ किए हुए। तो चलते हैं अपनी रेसिपी देख लेते हैं। आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, जिससे कि जब भी आप इसे ट्राई करें तो बेस्ट रिजल्ट आप सभी को मिल सके। तो इसको बनाने के लिए हमें यहाँ पे ताज़ा नारियल लेना है। तो ये वो वाला नारियल है जो कि पानी वाला नारियल होता है ना, मैंने उसका यूज़ किया है यहाँ पर। इसे Tender coconut के नाम से जानते हैं और जो आपका ना fresh coconut आता है आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस वाले coconut में फ़ायदा क्या हुआ कि इसका पानी भी यूज़ कर लिया, पानी बच्चों ने पी लिया, और जो इसकी मलाई होती है इससे हम बनाकर आइसक्रीम रेडी कर लेंगे। अगर आपके पास पानी वाला नारियल नहीं है तो कच्चे नारियल का आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसका जो ब्राउन पार्ट होता है ना, ये हमें निकाल देना है, क्योंकि हम जब इसे पीसेंगे या अपनी आइसक्रीम बनाने के लिए रेडी करेंगे ना, तो ये पार्टिकल्स जो आएंगे ना देखने में अच्छे नहीं लगेंगे। तो इनको हमें निकाल देना है छील कर, और जो सफ़ेद पार्ट है बस वही हमें रखना है अपनी आइसक्रीम के लिए। इस आइसक्रीम को बनाने में आपको बाहर का कोई भी सामान लाने की ज़रूरत ही नहीं है, जो घर में सामान है बस उसी से हम इसे बनाकर रेडी कर लेंगे। और बहुत ही ज़्यादा क्रीमी होती है, एकदम दानेदार बनकर रेडी होती है। तो यहाँ पे देखिए इसको हमने छील लिया है और जो इसकी वेस्टेज है उसको हमें अलग रख देना है और नारियल को हमें पानी में डाल के अच्छे से वॉश कर लेना है। अब एक यहाँ पर मैंने कंटेनर लिया है और नारियल को हमें छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। अगर आपको तुरंत ही kulfi बनानी है, आइसक्रीम बनानी है तो आप इसको बनाकर रेडी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास समय नहीं है और आपके घर पे नारियल आ चुका है, उस केस में आप इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में इसको कट कर लीजिएगा और आप इसको फ्रिज में रख दीजिएगा। दो तीन दिन आप आराम से इसको रख सकते हैं और जब आपके पास समय है तब आप अपनी आइसक्रीम को बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इनको छोटे-छोटे पीसेस में कट करके अभी रख दूँगी। इस नारियल की kulfi आइसक्रीम हम कल बनाएंगे। तो ये नारियल कल भी बिल्कुल फ्रेश रहेगा। एयर टाइट कंटेनर में आप इसको रखिएगा, फ्रिज में, फ्रीजर में नहीं रखना है, सिर्फ फ्रिज में ही आप रख दीजिएगा। इसकी लिड लगा दीजिएगा। टोटल ये नारियल डेढ़ कप है, तो इसको बस लिड लगा के हमने फ्रिज में रख दिया है। अब यहाँ पर हम आइसक्रीम बनाना स्टार्ट करेंगे। अगला दिन है ये, और यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध लिया है, इसकी मलाई निकाल दी। आप देख सकते हैं बॉइल्ड है और इसकी मलाई हमने इससे निकाल दी है। क्रीमी टेक्सचर देने के लिए यहाँ पर हमने वन फोर्थ कप ये मिल्क पाउडर यूज़ किया है, मतलब कि चार चम्मच, और चार चम्मच ही यहाँ पर शुगर का यूज़ करना है, क्योंकि मिल्क पाउडर है ना, मिल्क पाउडर वैसे ही मीठा होता है। तो यहाँ पर ये देखिए वन फोर्थ कप हमने लिया है, अगर चम्मच से मानेंगे तो चार चम्मच यहाँ पर हमने लिया है।
और ये coconut है, देखिए फ्रिज से निकाला है मैंने अगले दिन, बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि हमने इसको काट के रखा था, बिल्कुल फ्रेश है। इससे क्या होगा, जब कभी आपको बनाना हो तब आप बना सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपने coconut वाटर पिया और तुरंत ही आपको आइसक्रीम बनानी है, है ना। तो ये सबसे अच्छा तरीका है। अब यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में हमें दूध को डाल देना है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा पूरा दूध नहीं डालेंगे, थोड़ा सा हमें दूध बचा लेना है। इस बचे हुए दूध का बाद में हम यूज़ करेंगे, तो इसको अभी हम साइड में रख देते हैं। और ये जो कढ़ाई में दूध है इसको हमें गैस के ऊपर रख देना है। यहाँ पर मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई का यूज़ किया है। अगर आप यहाँ पे नॉर्मल कढ़ाई का यूज़ कर रहे हैं तो आप तली पर थोड़ा सा पानी डालिएगा, उसके बाद ही आप दूध डालिएगा, जिससे कि वो तली पर लगे नहीं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं दूध में बॉयल आ चुका है, अच्छे से ये बॉयल हो रहा है। तो स्पैचुला से एक बार इसको मिक्स कर देंगे और दूध की क्वांटिटी को हमें आधा करना है। तो गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम कर लीजिएगा। अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो गैस का फ्लेम स्लो करके भी आप इसे पका सकते हैं। बीच-बीच में मिक्स कर दीजिएगा जिससे कि ये दूध की क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो जाए। तो यहाँ पर जब तक दूध पक रहा है तब तक हम एक छोटी सी तैयारी कर लेते हैं अपनी kulfi के लिए। तो ये जो मिल्क पाउडर है इसका हमें एक घोल बनाकर रेडी करना है। तो इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के बिना लम्स का हमें घोल बना लेना है। इससे क्या होगा, जब हम इसे दूध में मिक्स करेंगे ना मिल्क पाउडर को, तो इसमें लम्स नहीं बनेंगे। अगर आप डायरेक्ट यहाँ पर पाउडर को डाल देंगे तो उसमें बहुत सारे लम्स बन जाएंगे और फिर उसे आपको हैंडल करना मुश्किल होगा। तो थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के आप इसका एक घोल बनाकर रेडी कर लीजिएगा। मिल्क पाउडर को देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है, ये कुछ इस फॉर्म में रेडी हो गया है। इसको भी साइड में रख देते हैं। अब हमें एक मिक्सी का जार लेना है और इसमें हमें डाल देना है coconut, जो कि हमने काट के पहले से ही रखा हुआ है। काटने से ये बहुत ही आसानी से पिस जाएगा। और इसको पीसने के लिए हमें थोड़ा सा इसमें दूध डालना होगा। अगर दूध नहीं डालना चाहते तो आप पानी भी डाल सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और ये देखिए हमने इसको बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लिया है, अच्छे से पीस लिया है, कुछ इस फॉर्म में रेडी हो गया है। तो बस अब चलते हैं, जो दूध हमने बॉईल करने के लिए रखा था उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर दूध को पकते हुए पाँच मिनट हो गया है और दूध अपनी क्वांटिटी का जस्ट आधा हो चुका है। तो एक बार अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं। जो भी मलाई अगल-बगल लगी हुई है उसको भी हमें दूध के साथ में मिक्स कर देना है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे मिल्क पाउडर वाला मिक्सचर। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो करके आप इसको मिक्स करिएगा। मिल्क पाउडर डालने के बाद इसे अच्छे से स्टर करना है जिससे कि ये तली पे लगे नहीं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे पिसा हुआ coconut. तो यहाँ पर coconut को भी थोड़ा-थोड़ा ही करके मिक्स करना है। थोड़ा सा पहले डालिएगा, उसको अच्छे से मिक्स करिएगा। जब वो दूध में अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद बचा हुआ coconut आप धीरे-धीरे करके मिक्स कर दीजिएगा।
गर्मियों में आइसक्रीम, kulfi, ठंडी ठंडी चीज़ें खाने का मन करता है तो बाहर का क्यों खाएँ जब घर पे ही आप बिल्कुल शुद्ध बनाकर रेडी कर सकते हैं। बाहर बहुत ज़्यादा मिलावटी होता है और इसमें आप देखेंगे कुछ भी ऐसा नहीं यूज़ हुआ है जो कि आपको बाहर मार्केट से लाना हो या आपको बनाने में कुछ प्रॉब्लम हो। जैसा वीडियो में बन रहा है बिल्कुल ऐसी ही आपकी आइसक्रीम बनकर रेडी होगी, एकदम क्रीमी, बिल्कुल भी बर्फ़ नहीं जमेगी, कहीं पर भी कोई भी आइस क्रिस्टल आपको नहीं दिखने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मिक्सचर है कितना गाढ़ा हो गया है, अच्छे से हमने इसको मिक्स कर दिया है। अभी यहाँ पर हमने मिठास के लिए शुगर ऐड नहीं किया है, तो मिक्सचर जब ठीक हो जाएगा तो आप यहाँ पे शुगर ऐड कर दीजिएगा और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। इसी तरह की मैंने बहुत सारी रेसिपी अपलोड की हैं अपने चैनल पर, जैसे कि कई तरह की kulfi हैं, शरबत है, हेल्दी शरबत है, ठंडा ठंडा गर्मियों के लिए बहुत तरीके की रेसिपी मैंने अपलोड की है, तो चैनल पर एक बार विजिट ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है और चीनी भी इसमें अच्छे से मेल्ट हो गई है। मार्केट वाली kulfi से कहीं ज़्यादा ये क्रीमी बनती है, अच्छी बनती है, हेल्दी है, टेस्टी है, सभी तरीके से बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। तो मैं एक बार आपको रिकमेंड करूँगी, एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। इस बात की तो मैं गारंटी लेती हूँ कि आप जो इसमें टिप्स बताए जा रहे हैं, टिप्स बताए जा रहे हैं, उन्हें फॉलो करेंगे तो जो भी आप आइसक्रीम बनाएंगे, kulfi बनाएंगे, उसमें आइस क्रिस्टल बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मिक्सचर हमारा काफ़ी थिक हो चुका है, बिल्कुल रबड़ी के फॉर्म में रेडी हो गया है। जैसे रबड़ी होती है ना, काफ़ी गाढ़ी सी दिखती है, बिल्कुल वैसा ही ये देखने में लग रहा है। आप देख सकते हैं ड्रॉप जो इसके गिर रहे हैं, गाढ़े गाढ़े से गिर रहे हैं। तो यहाँ पर आप खास ध्यान रखिएगा इसको बनाते वक्त कि जब भी आप आइसक्रीम बनाएं तो आपका मिक्सचर बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए, बिल्कुल रबड़ी के फॉर्म में। अगर पतला रहा तो आइस क्रिस्टल आ जाएंगे, फिर ये वैसी नहीं बनेगी। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल अच्छे से बन गया है, बबल भी उठ रहे हैं। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और मैंने इसको गैस से नीचे उतार लिया है। थोड़ा सा इसे हमें ठंडा करना है, ठंडा करने के बाद ही हम अपनी आइसक्रीम को जमाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे ठंडा होने के बाद ये थोड़ी सी और ज़्यादा थिक हो जाएगी। लेकिन जब भी आप इसको ठंडा करें तो एकदम से मत रखिएगा, इसमें मलाई मत जमने दीजिएगा, क्योंकि अगर आप एकदम से छोड़ देंगे तो ऊपर से एक मलाई की परत जम जाएगी जो कि हमारी आइसक्रीम में नहीं होनी चाहिए। तो बीच-बीच में आप उसको मिक्स करते जाइएगा। और अब आप यहाँ पे देखेंगे ये काफ़ी ठंडी हो चुकी है, इसको टच कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर हमने आइसक्रीम के मोल्ड लिए हैं। अगर आपके पास इस तरह के मोल्ड हैं तो आप इस तरह के मोल्ड का यूज़ कर सकते हैं। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हैं और ऑनलाइन भी आप इनको मंगा सकते हैं। नहीं तो इस तरह का, का मोल्ड है तो आप उनका भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो छोटे-छोटे ग्लास का यूज़ कर सकते हैं, प्लास्टिक का कंटेनर यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए जो मैं प्लास्टिक का कंटेनर दिखा रही हूँ ना, इस तरह का भी कंटेनर आप यूज़ कर सकते हैं इसको बनाने के लिए। तो यहाँ पर मिक्सचर हमारा ठंडा हो गया है और हमें मोल्ड में इस तरह से फिल कर देना है।
kulfi मोल्ड को वो फिल करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि kulfi मोल्ड को बिल्कुल ऊपर तक आपको फिल नहीं करना है, ऊपर से थोड़ा सा स्पेस दे देना है और जो इसके साथ में स्टिक आई है उसे इसे अच्छे से कवर कर देना है। तो ये तो वही मोल्ड है जो कि मार्केट में अवेलेबल होते हैं और ये देखिए दूसरा मोल्ड है जिसमें कि आपको अलग से स्टिक लगानी होगी, जो आइसक्रीम स्टिक होती है ना वो आपको इसके अंदर लगानी होगी। तो जो अगल बगल है उसे अच्छे से पोंछ दीजिएगा और एक सिल्वर फॉइल इस तरीके से लेना है, अच्छे से इसको कवर कर देना है। इससे क्या होगा, कोई भी एयर नहीं जाएगी और इसमें आइस क्रिस्टल्स नहीं बनेंगे। हमारी kulfi जितने अच्छे से पैक होगी उसमें आइस क्रिस्टल बनने के चांसेस ही नहीं होते हैं। तो बस नाइफ से हल्का सा एक कट लगा दीजिएगा और जो आइस स्टिक्स होती हैं ना ये, तो बस इसको अंदर इंसर्ट कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा कि हमारी आइसक्रीम बहुत ही आसानी से इस स्टिक में चिपक जाएगी और जब हम निकालेंगे तो बहुत ही आराम से निकल आएगी। तो यहाँ पे मैंने प्लास्टिक के कंटेनर को भी फिल कर दिया है और उसे भी हमें इसी तरीके से कवर करना है। आपके पास प्लास्टिक का कोई बॉक्स है उसको भी आप फिल कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा आपको बहुत अच्छे से सील पैक कर देना है इस तरीके से। बस इसको हम फ्रीज़र में डाल देंगे और छः से सात घंटे आप इसको बिल्कुल भी हिलाइएगा नहीं। छः से सात घंटे के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, ये बहुत ही अच्छे से फिक्स हो गए हैं, जम गई है, हमारे जो kulfi हैं अच्छे से सेट हो चुकी हैं। और अपनी kulfi को हमें डीमोल्ड कैसे करना है वीडियो में ध्यान से देखिए। पहले हमें इस तरीके से अपनी जो kulfi है उसको बाहर निकालना है और जो सिल्वर फॉइल है उसको भी हमें निकाल देना है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है। इसको डीमोल्ड करने के लिए मैंने एक बोल में पानी लिया है और पानी में आपको लगभग आधा मिनट के लगभग इसको डिप कर देना है, जिससे कि इसकी गर्माहट से क्या होगा, ये मोल्ड को बहुत ही आसानी से छोड़ देगी। kulfi को डिमोल्ड करते वक्त बिल्कुल हल्के हाथों से आपको स्टिक को घुमाना है और ये बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा क्रीमी है, है ना फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा क्रीमी, एकदम दानेदार आइसक्रीम बनकर रेडी होती है। आप इसे पॉपसिकल्स भी कह सकते हैं, kulfi कह सकते हैं, आइसक्रीम कह सकते हैं, जो भी नाम देना चाहते हैं आप इसको दीजिए, लेकिन खाने में तो वाकई बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है।
घर में बच्चों से तो वेट ही नहीं हो रहा था, बोल रहे थे मम्मा इसको डिमोल्ड करो जल्दी और बस मुझे खाना है। तो मैंने कहा कुछ पिक्स तो आप सभी के साथ में शेयर कर दूं, क्योंकि ये लास्ट पार्ट था और अगर मिस हो जाता तो फिर मेरे लिए प्रॉब्लम होती। तो बस यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर है इसका, एकदम मलाईदार बन के रेडी होती है। आप लोग इसको एक बार ट्राई करेंगे ना तो आपको पता चलेगा कितना ज़्यादा अच्छी बनी है। तो एक बार गर्मियों में ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। एक बार ट्राई करेंगे इस बात की तो गारंटी देती हूँ कि वीक में आप इसको एक या दो बार ज़रूर बनाएंगे।
ऊपर से मैं इसकी गार्निशिंग कर रही हूँ पिस्ता से और बस कोई नीड नहीं है, बस देखने में अच्छा लगेगा। अदरवाइज़ आप इसको ऐसे ही इंजॉय करिए, मैं तो कहती हूँ, और बस इंजॉय करिए, इंजॉय करिए और इंजॉय करिए। अभी ये एकदम से जमी हुई है, थोड़ी सी मेल्ट होगी ना तो इसका टेक्सचर और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ में शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि गर्मियों में सभी लोग इसको बनाएं और एंजॉय करें। जो लोग चैनल पर न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसी तरह की आसान और यूनिक रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आगे आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आप सभी को फटाफट से मिल जाए। मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.